स्पीशीज सीरीज में आज का हमारा टॉपिक है HANGUL. HANGUL जिसे KASHMIR RED STAG भी बोलते हैं। इसके आवास की बात करें तो इसका आवास वर्तमान में जो है कश्मीर तक सीमित है और कश्मीर में भी यह दचिगम नेशनल पार्क है, वहाँ पर जो है बहुतायत में पाया जाता है। इसकी संख्या कम हो रही है। कम होने का कारण है आवास जो है उसका विघटन, जो है उसका फ्रेगमेंटेशन, मानव द्वारा इसके आवास पर जो है एंक्रोचमेंट, अतिक्रमण, इन सब के कारण इसकी संख्या जो है कम हो रही है। नेक्स्ट इनके लिए जो है बात करें आईयूसीएन में इनकी स्टेटस की, तो आईयूसीएन के अनुसार ये स्पीसीज जो हैं वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। करते हैं इनके संरक्षण की, तो संरक्षण की बात करें तो यह स्पीसीज जो है इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान में चालू स्पीशीज रिकवरी प्रोग्राम जो है, जिसे integrated development of wild life habitat भी कहते हैं, जिसमें वर्तमान में 21 स्पीसीज हैं, उसमें HANGUL भी शामिल है। उसके अलावा 1970 में कश्मीर सरकार ने जो है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की मदद से जो है प्रोजेक्ट HANGUL चालू किया है। यह HANGUL कश्मीर का क्रिटिकली एंडेंजर्ड प्राणी। इसके अलावा दो अन्य प्राणी है जो भी जो है जिनको खतरा है, वो उनके बारे में भी जान लेते हैं। पहला स्पीसीज जो है वो है CHIRU. यह CHIRU है। CHIRU जो है आईयूसीएन के अनुसार नियर थ्रेटेंड है। इसके आवास की बात करें, इसके आवास की बात करें तो यह उच्च हिमालय रीजन में पाया जाता है। तो यह जम्मू कश्मीर के हाई माउंटेन रीजन जो है वहाँ तिब्बत और मंगोलिया में जो है यह मिलता है। यह CHIRU है। इसके अलावा एक और अन्य प्राणी है जो कश्मीर में है परंतु थ्रेटेंड है, वो है MARKHOR, वाइल्ड गॉट, जंगली बकरा। यह जो है आईयूसीएन के अनुसार एंडेंजर्ड है और यह भारत, इंडिया, पाकिस्तान, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान में जो है मिलता है। thecore IAS से नियमित अपडेट पाने के लिए आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा thecore IAS के द्वारा 45 डे की PRELIMS की स्टडीज भी चल रही है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं 31 मई को जो है अपनी सफलता सुनिश्चित करने के लिए। धन्यवाद।